Friend, welcome to shine the world with RG. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10 का इंग्लिश सब्जेक्ट से प्रोज सेक्शन का chapter1 A letertogod, जिसका, जिसके राइटर हैं जी एल फ्यून्स। तो ये जो चैप्टर ये बहुत इंटरेस्टिंग है और आप लोगों को ये चैप्टर बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये जो है यहाँ पे ये सब एक्टिविटी दी हुई है, तो इसे हम लोग को नहीं पढ़ना है। हमारा जो चैप्टर है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। The house, the only one in the entire valley, set on the crest of a low hill. बल्कि एक घर जो कि पूरी इंटायर वैली, मतलब कि पूरी वैली में एकमात्र है, वहाँ पे एक घर जो कि कहाँ पे सेट है, कहाँ पे स्थित है, लो हिल की क्रेस्ट पे। क्रेस्ट मतलब एकदम ऊंचाई पे, पहाड़ की एकदम ऊंचाई पे ये जो घर है वो, अ, स्थित है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। From this height one could see the river and field of ripe corn dotted with the flowers that always promise a good harvest. मतलब कि यहाँ पे बताया गया है कि फ्रॉम दिस हाइट, मतलब कि इस ऊंचाई से जहाँ पे वो घर स्थित है उस ऊंचाई से हम लोग क्या देख सकते हैं, एक पूरी की पूरी रिवर देख सकते हैं और फील्ड देख सकते हैं। किस चीज़ की फील्ड? राइप कॉर्न्स की। राइप कॉर्न मीन्स होता है पके हुए भुट्टे। तो इसकी पूरी हम लोग फील्ड देख सकते हैं। और डॉटेड विद द फ्लावर, और वहाँ पे फ्लावर भी लगे हुए हैं जिस जो हमें ये बताते हैं कि जो इस बार की हार्वेस्ट मीन्स होता है फसल, इस बार की जो फसल है वो बहुत ही अच्छी होने वाली है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। The only thing the earth needed was a downpour और एट लीस्ट अ शावर। मतलब कि जो अर्थ होती है, यहाँ पे अर्थ से मतलब जो वो जो हार्वेस्ट होती है, जो फसल है, उसे क्या किस चीज़ की ज़रूरत होती है। डाउनपोर मीन्स होता है कि मतलब कि बारिश का आना। तो मतलब कि वो जो अर्थ है वो सिर्फ बारिश चाह रही थी, और बारिश ना भी हो तो वो एक हल्का सा शावर चाह रही थी ताकि उसकी जो फसल होती है वो अच्छी हो। Throughout the morning Lencho, who knew his field intimately, had done nothing else but see the sky toward the northeast. मतलब कि उस दिन जिस, उस दिन लेंचो ने पूरे दिन भर में कुछ नहीं किया, जो कि अपनी फसल को बहुत ही अच्छे से जानता है। वो पूरे दिन में, पूरे दिन भर में मतलब कि स्काई को ही देख रहा था, नॉर्थ ईस्ट की स्काई को देख रहा था, क्योंकि वो चाह रहा था कि बारिश हो जाए और मेरी जो फसल है वो अच्छे से हो जाए। Now we are really going to set some water women. तो मतलब कि वो जो लेंचो होता है वो अपनी वाइफ को बुलाता है और वो कहता है कि नाउ, मतलब कि अब मुझे लगता है कि हम लोग सच में मतलब कि जो हमारी फसल है वो अब पानी पा जाएगी, मतलब कि वाटर बारिश आ जाएगी। तो आगे बढ़ते हैं। The woman who was preparing supper, यहाँ पे प्रिपेयरिंग सपर का मीन्स है वो खाना बना रही है, मतलब कि रात का खाना बना रही है। तो जो वुमेन होती है जो खाना प्रिपेयर कर रही होती है वो रिप्लाई करती है, रिप्लाई येस गॉड विलिंग, मतलब कि वो रिप्लाई करती है कि हाँ अगर जो गॉड की इच्छा होगी तो ज़रूर बारिश हो जाएगी। The older boy were working in the field while the smaller ones were play near the house until the woman called off them all. मतलब कि क्या बताया गया इसमें, जो ओल्डर बॉयज़ होते हैं, ओल्डर बॉयज़ में हल्के से बड़े बच्चे, वो फील्ड में काम कर रहे होते हैं, खेत में काम कर रहे होते हैं, और जो उनसे छोटे बच्चे होते हैं वो वहीं घर के आसपास खेल रहे होते हैं। और until the woman call to them all, और तभी जो वो वुमेन होती है, जो उसकी वाइफ होती है, वो सभी को बुलाती है, किस लिए बुलाती है? कम फॉर डिनर, सभी को खाने के लिए बुलाती है। It was a during the meal that, it was a during मतलब कि खाना खाने के समय में, जस्ट एज जो हैड प्रेडिक्ट, मतलब कि उसी खाना खाने के टाइम जब लैंचो सोच ही रहा होता है, big drop of rain began to fall, तभी जो है जो बारिश की बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगती हैं, मतलब कि बारिश वहाँ पे आ जाती है। In the north east huge mountain of clouds could be seen approaching, मतलब कि जो वो नॉर्थ ईस्ट के क्लाउड थे वही उसी से बारिश आ रही थी, वो एकदम काले काले हो गए थे। The air was fresh and sweet, जो हवा थी वो बहुत ही फ्रेश थी, ताज़ी थी और स्वीट थी। The man the man went out for no other reason than to have a pleasure of feeling that the rain on his body. मतलब कि जो यहाँ पे द मैन से मतलब है उसी लैंचो का, जो लैंचो था वो बाहर आता है, अपने घर के बाहर आता है जब बारिश हो रही होती है, किसी भी रीज़न के लिए नहीं, सिर्फ इसलिए बाहर आता है ताकि वो जो ऊपर से बारिश आ रही है, बारिश गिर रही है, वो उसे अपनी बॉडी पे महसूस कर सके। वो इतना खुश हो जाता है जब बारिश होती है। And when he return he exclaimed, और जब वो वापस लौटता है, these are not rain drop falling for the sky, they are new coins. मतलब कि वो अपनी वाइफ से कहता है कि ये जो ड्रॉप्स हैं, जो बारिश आई है, ये सिर्फ बारिश नहीं है, ये मेरे लिए सिक्के जैसा है। मतलब कि उसको लगा अब जब बारिश आ गई है तो उसकी फसल बहुत अच्छे से हो जाएगी और फसल हो जाएगी तो उसे पैसे मिलेंगे। तो वो यही अपनी वाइफ से कहता है ये बारिश नहीं है, ये मेरे लिए पैसों के जैसा है। The big drops, the big drops are ten cents pieces and the little ones are five. वो बताता है कि जो बड़ी बूंदें हैं ये टेन सेंट्स हैं और जो छोटी बूंदें हैं ये फाइव सेंट्स हैं। With a satisfied expression he regard the field of ripe corn with a flower its flowers. तो जो वो था वो बहुत अच्छा, मतलब बहुत खुश होता है जब बारिश होती है और उसकी जो कॉर्न की फील होती है वो भी एकदम खुश हो जाती है। Draped in a curtain of rain, जो बारिश हो रही होती है तब। But suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hail stone began to fall. मतलब कि बट सडनली, लेकिन अचानक से एक स्ट्रॉन्ग विंड बिगेन, मतलब कि जैसे होता नहीं है कि बारिश होते होते बहुत अचानक से बहुत तेज़ी से हवा चलने लगती है, बहुत आंधी जैसी आने लगती है, वही होने लगा। और जो रेन की ड्रॉप्स थी वो किसमें बदल गई, हेल स्टोन्स में बदल गई। हेल स्टोन का मतलब होता है जब बहुत सारी रेन की ड्रॉप्स मतलब कि पानी की बूंदें मिलकर आपका वो बर्फ़ जैसी बन जाती है, जब पत्थर गिरने लगते हैं तो यही होता है हेल स्टोन। तो वो ऐसा होने लगा, वहाँ पे बारिश की जगह पे क्या होने लगा, बर्फ़ के टुकड़े गिरने लगे। These truly did resemble new silver coins, और ये ऐसा लग रहा था जैसे कि चांदी के सिक्के जैसे हैं। कभी आप इमेजिन करिए अगर जो चांदी के सिक्के नीचे गिरेंगे तो कैसी आवाज़ आएगी, कुट पुट कुट पुट यही होगा। तो वही नहीं लग रहा था कि ये एकदम चांदी के सिक्कों जैसा है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग।
The boys exposing themselves to the rain run out to collect the frozen pearl. और जो वहाँ के बच्चे थे, मतलब कि वो जो बॉयज़ थे, वो जल्दी से बाहर आते हैं अपने घर के, और जो वो जो फ्रोज़न पर्ल, यहाँ पे फ्रोज़न पर्ल का मतलब है वही जो बर्फ़ के टुकड़े होते हैं उन्हें कलेक्ट करने लगते हैं। It's really getting bad now. अब मतलब कि वो जो एक्सप्लेन द मैन, वो जो लेंचो होते हैं, यहाँ पे मैन का मतलब लेंचो से ही है। जो लेंचो होता है वो अब रियलाइज़ करता है कि ये अब बहुत बेकार होने वाला है, मतलब कि जो स्थिति है वो बहुत ही ख़राब होने वाली है। I hope it pass quickly. जो लेंचो होता है वो सोचता है कि मैं आशा करता हूँ कि ये जल्दी ही समाप्त हो जाए, मतलब कि ये जो पत्थर गिर रहे हैं वो जल्दी ही बंद हो जाए। It did not pass quickly, मतलब वो सोच रहा होता है ऐसा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता, वो जल्दी पास नहीं होगा। For an hour the hail the hail rained on the house, the garden, the hill side, the cornfield, on the whole valley. क्या बताया गया इसमें? फॉर एन आवर, मतलब कि एक घंटे के अंदर ही वो जो हेल रेन थी, वो जो ड्रॉप्स मतलब कि पड़ रही थी, वो जो पत्थर पड़ रहे थे, वो हर जगह हो गया, मतलब कि हर जगह पड़ गया, घर में, गार्डन में, वो कॉर्न फील्ड में, पूरी वैली में वो फैल गया था। द फील्ड वॉज वाइट. अब जो वहाँ के खेत थे वो एकदम वाइट वाइट हो गए थे। जब इतने पत्थर पड़ेंगे तो वाइट हो ही जाएगा। As it cover with salt, ऐसा लग रहा था कि ये जो पूरी फील्ड है वो नमक से ढक गई हो। Not a leaf remained on the tree. अब पेड़ों पर एक भी पत्तियाँ नहीं रह गई थी। The corn was totally destroyed, मतलब कि जो कॉर्न थी, जो फसल भुट्टा था, वो बिल्कुल ही ख़राब हो चुका था, बिल्कुल ही डिस्ट्रॉय हो चुका था। The flower were gone from the plant, जो प्लांट थे उनसे फ्लावर भी चले गए थे, टूट के गिर गए थे। Lencho soul was filled with sadness, जो लेंचो की आत्मा थी वो बिल्कुल ही सैड हो गई थी, बिल्कुल ही निराश हो गई थी। ये देखिए लेंचो है बिल्कुल निराश सा, तो यही हो गया था उसके साथ। When the storm had passed he stood in the middle of the field and said to his sons. जब स्टॉर्म जो था, वो जो तूफान था वो शांत हुआ, जब चला गया, तो जो लेंचो था वो अपने खेत के मिडिल में जाके खड़ा हो गया, बीच में जाके खड़ा हो गया, और वो अपने बच्चों से कहने लगा, अपने बेटों से कहने लगा, a plague of locusts would have left more than his. मतलब कि प्लेग, मतलब कि यहाँ पे क्या बताया गया रहा, प्लेग का मतलब है, सॉरी, यहाँ पे प्लेग से इसका मतलब है कि प्लेग नहीं होती है, क्या आती है, जिससे बहुत सारे इंसेक्ट्स का झुंड आ जाता है हमारे मतलब खेतों में आ जाता है और वो पूरी खेत को खा जाता है, ऐसा यही वो बता रहा। अगर जो वो भी आता तो वो भी हमारे लिए कुछ ना कुछ छोड़ जाता। The hail has left nothing, लेकिन ये जो स्टॉर्म आया है, जो ये पत्थर गिरे, इसकी वजह से हमारे पास कुछ भी नहीं बचा है। This year we will have no corn, इस साल हमारे पास कुछ भी भुट्टा नहीं है, कुछ भी नहीं है। That night was a sorrowful one, ये जो रात है ये हम लोग के लिए बहुत ही दुख भरी है। वर्क फॉर नथिंग, अब हम लोग के पास करने के लिए कुछ नहीं है।
There's no one who can help us, और यहाँ पे ऐसा कोई नहीं जो हम लोग की मदद कर सके। We will all go hungry this year, और मुझे लगता है कि हम लोग इस साल पूरे साल मतलब कि भूखे ही रहने वाले हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये जो है क्वेश्चंस हैं जिनको हम लोग बाद में कवर करेंगे, पहले हम लोग चैप्टर देखते हैं। But in the heart of all who lived in the that solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. मतलब कि यहाँ पे बताया जा रहा है क्योंकि ये लोग जो थे पूरी वैली में सिर्फ अकेला इनका घर था, जिसकी वजह से इनके पास इनके लिए हेल्प करने के लिए कोई भी नहीं था। तो इनके पास सिर्फ एक ही होप थी, वो होप क्या थी? भगवान से हेल्प लेने की। इनके पास सिर्फ एक ही होप थी, help from God. Don't be so upset even though this seems like a total loss. मतलब कि इसमें बता रहे हैं आप, मतलब कि वो डोंट बी सो अपसेट, अब मतलब कि ज़्यादा निराश नहीं होना चाहिए टोटल लॉस की वजह से। Remember no one dies of hunger, मतलब कि वो सोचता है कि अगर जो मैं गॉड से हेल्प लेता हूँ तो मेरा यहाँ पे मतलब कि कोई भी हंगर से नहीं मरेगा। दैट वॉज दे से, मतलब कि इसीलिए वो कहता है no one died so hunger, कोई भी भूख से नहीं मरेगा। All through the night Lencho thought only of his one hope. पूरी रात, मतलब कि ऑल दो द नाइट, पूरी रात जब वो लेटा हुआ था, सो रहा होगा, ये सो तो रहा नहीं था, लेटा हुआ ये सोच रहा था, किसके बारे में सोचा था? सिर्फ भगवान के बारे में। उसकी एक ही होप थी, वो क्या थी? भगवान, द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान से हेल्प के लिए वो पूरी रात सोचता रहा। Whose eyes as he had been instructed see everything. उसकी जो आँखें थी वो एकदम इंस्ट्रक्टेड हो गई, मतलब कि पूरी जगह इधर उधर देख रही थी, वो सो नहीं पा रहा था, इतना उसे टेंशन थी। Even what is deep, even what is deep is one's conscience. Lencho was an ox of a man working like an animal in the field. मतलब कि वो बताता है कि जो लेंचो था उसने पूरे साल ऑक्स ऑफ अ मैन, मतलब कि होता है एक हार्ड वर्किंग लड़का, एक हार्ड वर्किंग आदमी, जैसे कि ऑक्स होता है वो खेत में बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करता है। तो यही बता रहा जो लेंचो था उसने पूरे ईयर हार्ड वर्क किया था, किसके तरह? एक जानवर की तरह अपनी फील्ड में पूरे साल हार्ड वर्क किया था। But still he knew हो हाउ टू राइट, लेकिन जो उसकी वो जो फसल थी वो पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। But still he knew how to write. तो वो सोच रहा था कि मैं अब इसे कैसे लिखूँ। द फॉलोइंग संडे, संडे आया, at daybreak he began to write a letter which he himself would carry to town place in the in the mail. तो मतलब कि उस संडे को इसने एक लेटर लिखा, गॉड को लिखा, और वो खुद ही उसे कैरी करके टाउन तक ले गया। किस लिए ले गया? उसे मेल करने के लिए। उसके बाद it was nothing less than a letter to God. तो मतलब कि ये कुछ भी नहीं था, ये गॉड को लेटर था, मतलब कि उसने गॉड के लिए लेटर लिखा था। तो यहाँ तक हम लोग ने इस वीडियो में कवर कर लिया। अब जो इसके आगे का है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, वरना ये वीडियो बहुत ही लॉन्ग हो जाएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। और बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसके बाद वाला वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.